दुर्लभ कश्यप एक बहुत ही सीधा साधा लड़का था। बस वह कम उम्र में gangster की दुनिया में उतर गया था। वह हमेशा औरतों की और लेडीज की इज्जत करता था और कभी भी उसने किसी को पीठ के पीछे वार नहीं किया, क्योंकि वह जानता था पीठ के पीछे वार कायर करते हैं और उसे यह मंजूर नहीं था। इसी चलते उसने चाय वाले के टीए पर संवाद गैंग से तानाशाही के कारण अपनी जा। दुर्लभ कश्यप का परिवार काफी धनी था। दुर्लभ के पिताजी बिजनेसमैन थे और मां टीचर कॉल के पुल के पास फाइव करोड़ की संपत्ति थी। दुर्लभ किसी से नहीं डरता था, वह पुलिस वालों को भी धमकी दे देता था। दुर्लभ भाई को बिल्कुल भी मौत से डर नहीं लगता था, उनको तो बस gangster बनना था था। उनके टीम में तकरीबन दस हजार से भी ज्यादा लोग थे और वह फेसबुक।
दुर्लभ कश्यप को सचिन अतुलकर जी ने जेल में कहा था कि तूने अपनी उम्र से ज्यादा अपने गुंडे पाल लिया है, यहां से दूर चला जा, वरना वो लोग तुझे जीने नहीं देंगे, वो लोग तुझे मार देंगे। फिर दुर्लभ कश्यप ने बोला कि हम गुंडे हैं जनाब, हमारे जनाजे जवानी में उठते हैं साहब। दुर्लभ कश्यप और उसके गैंग का अलग ही पहनावा था। माथे पर तिलक, कंधे पर गमछा और आंखों में सुरमा, यह उसकी पहचान थी और उसके सारे गैंग मेंबर उसी के जैसा दिखते थे। दुर्लभ कश्यप के बारे में सुनकर लड़कियां उस पर फिदा हो जाती थीं। आज दुर्लभ भाई हमारे बीच नहीं है, पर हिंदुस्तान के कई दिलों पर राज करते हैं। लाखों करोड़ों लोग उसको पसंद करते हैं। भाइयों, gangster बनना इतना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। जरा सी भी मिस्टेक आपकी जान ले सकती है और दुर्लभ कश्यप जैसा बनने का साहस किसी में नहीं हो सकता, क्योंकि दुर्लभ कश्यप ने अपने परिवार वालों से कहा था कि तुम्हारा बेटा नाम कमाएगा और लोग भी दुर्लभ कश्यप जैसा बनना चाहते हैं, वह ना बने, यही कहूंगा। दुर्लभ जैसा जिगरा हर किसी में नहीं।